हेलो तो मैं फिर से लिकर आई हूँ अपने फेस कवर के वीडियो तो मेरे पास नए स्टॉल्स में ये दुपट्टा ही था मतलब दुपट्टों में तो मैंने सब से पहले वीडियो इसी का बनाना प्रिफर किया इसकी चोड़ाई काफी जादा है और मैं इसे सिंगल सिंगल मैं ही अपने फेस पे बांध रही हूँ तो मुझे तो इस तरह लग रहा है कि एक दुलहन जो है क्योंकि दुलहन के पास ऐसी रेड ओड मी होती वो अपना फेस कवर करके आई है इसकी चोड़ा इतनी जादा है जो नीचे का पोर्शन आप उसे अपने सिर पे और जो बच है कपड़ा उसे आप अपने गरदन के पीचे बांध सकते हैं तो इस तरीके से आप एक बड़ी ओड़नी से अपने फेस को कवर कर सकते हैं इवन ढख सकते हैं पूरा का पूरा अगर आप पे चश्मा नहीं है तो आप घूंगट की तरह ले सकते हैं और अगर ये 99 रुपी ना तो लेंध में जादा था ना ही चोड़ाई में जादा था और simply यहीं ठीक रहता है क्योंकि जादा चोड़ाई वाले दूपटे वीकल पर संभलने ही पाते हैं और साथ इसाथ हमें गलवस भी वीर करने होते हैं बहुत जादा request आती है आप गलवस वीर कीजी गलवस वी करना जैसे कभी-कभी मुझे फेस कवर्ड नहीं करना होता सिर्फ सिर को ओड़ना होता था ताकि जो धूप लग रहे वो नहीं लगे तो इस तरह से आप अपने दुपट्टे पे एक सेफटे पे लगा लीजिए और दुपट्टे का वन पार्ट अपने शोल्डर पर रख ली कि जबि मैं कॉलिज जाती थी तो में इतनी ही चुड़ाई वाल सिकाफ सोरी ठॉपट्ट नहीं स्टॉल होता था मेरे पास सिर्फ एक स्टॉल होता था वही मैं वियर करती थी और बहुत सही रहता था थंडर ये थंड के दिनों में ठंड से बचा हो जाता था और गर्मियो तो आप इस तरह से अपने face को cover कर लीजिए सिर की hairstyle खराब नहीं होगी आजकल तो boys की भी होती है मेरे husband जी अपनी hairstyle रखते हैं उस चकर में वो cap भी नहीं लगाते हैं पूरी सर दिया बिना cap के निकाल दी मैंने का sir आपकी hairstyle खराब नहीं होगी please sir को protection दे दीजिए बट नहीं मेरे बाल खराब हो जाएंगे चलो कोई ना पर जिन लोगों को अपने बाल खराब होने की टेंशन है वो इस तरह से बान सकते हैं और जब भी मैं एक भी style करके दुपटा हटाती हूँ तो सब सब पहला काम होता है लिपस्टिक को चेक करना कहीं वो मेरे पूरे face पे फैल तो नहींगे क्योंकि मेरे लिपस्टिक ऐसी है बिचारी फैल जाती है थोड़ा सा हाथ लगा हो निकलाती है तो ये मैं कैमरे के मज़े ले रही हूँ थोड़ा सा आंखों को ढगने से कैमरा मुझे गुरा-गुरा करके दिखा रहा है तो ये मेरा black stall है जो कि थोड़ा मोटा है ये सर्दियों के लिए जादा सही है इसमें सर्दी में सर्दी नहीं लगेगी और गर्मी में गर्मी बहुँ जादा लगेगी तो जब भी आप सर्दी और गर्मी के लिए स्टॉल चूज़ करें तो देखकर चूज़ करें इसमें क्या है तो जब भी आप ये स्टॉल से बांगते हैं तो थोड़ा आइस तक उसका फैबरिक ले कपड़ा ले ताकि फिर क्या होता है वो पीछे की तरफ चला जाता है और फॉर हेड दिखता रहता है अगर आप पहले से ही थोड़ा मार्जन लेकर अपना सकाफ बांदेंगी तो वो पीछे नहीं जाएगा और फिर आप एजिली अपने सकाफ को बांद सकते हैं नहीं दुपटे को स्टॉल को और अब अपना चश्मा लगा लीजिए पहले मुझे लगता था मेरी ही चश्मे पर धुन्द आती पर मैं इतनी बेवकूफ बाद में ये समझ में आया कि चश्मे को थोड़ा सा आगी करना पड़ता है अगर आँखों से चिपका लेंगे तो नाक की जो हवा आएगी वो इसमें धुन्द च्छा देगी आपको वीडियो पसंद आयागा तो लाइक जरूर करना कमेंट करके बताना बाई